हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं Labour Law सेकंड में मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के अंतर्गत नियोजक का मजदूरी भुगतान का दायित्व। तो labour law second, labour law second मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 के अंतर्गत नियोजक का मजदूरी भुगतान का दायित्व, नियोजक का मजदूरी भुगतान का दायित्व। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, यानी Hasan Law Study पर अगर आप नए हैं, तो नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी क्या करें। देखिए, ये इस अधिनियम की जो धारा 3 है वो साफ-साफ ही कह रही है कि नियोजक के लिए अपने अधीन नियोजित व्यक्ति, मतलब जो कर्मकार हैं उसके अधीन की मजदूरी का भुगतान अवश्य, भुगतान करना अवश्य बताती है ये धारा कि भुगतान अवश्य किया जाए। कर्तव्य में ढील पर उसे दंडित करने की व्यवस्था भी इस अधिनियम में है। धारा 3 के अनुसार प्रत्येक नियोजक का मुख्य और ये प्राथमिक कर्तव्य है कि वह नियोजित व्यक्ति की मजदूरी की देनगी करे, उसकी मजदूरी अदा करे। धारा 3 ये कह रही है। और सीमा बेन मथुराबाई बनाम मैसर्स लाल जी हुक्कू उन्नीस सौ चौरासी का केस है। सीमा बेन मथुराबाई, सीमा बेन, सीमा बेन मथुराबाई, मथुराबाई versus, अ, मैसर्स लालजी, मैसर्स लालजी उन्नीस सौ चौरासी का केस है। इसमें कहा गया था धारा 12 और 17 के अनुसार मजदूरी देने के लिए नियोजक बाध्य है। धारा 12 तथा 17 के अनुसार जो नियोजक है, ठीक, वो मजदूरी देने के लिए बाध्य है। मजदूरी कालावधि को नियत करने का दायित्व भी, जो मजदूरी का समय है, मजदूरी की जो कालावधि है अवधियों का निर्धारण भी करता है ये नियोजक, ठीक, निर्धारित करने का दायित्व। नियोजक का दूसरा दायित्व का उल्लेख धारा चार में, ये धारा चार में है, ठीक, ये धारा चार में है ये कर्तव्य, ठीक, धारा चार में किया गया है, जिसके अनुसार धारा तीन के अंतर्गत मजदूरी का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी व्यक्ति इस अधिनियम में मजदूरी कालावधि के रूप में उन कालावधियों को निर्धारित करेगा जिनके विषय में ऐसी मजदूरी देय होगी। उन किस समय पर वो देगा, वो उसकी तिथि तय करेगा, समय तय करेगा, साप्ताहिक देगा, प्रतिदिन देगा या मासिक देगा। किसी भी मजदूरी के भुगतान की कालावधि एक मास से अधिक नहीं होगी, ठीक, एक महीने के देगा, एक दिन की देगा या साप्ताहिक देगा या फिर एक महीने की, एक महीने से अधिक नहीं होगी। वो ये नहीं कह सकता कि तीन महीने बाद दूंगा या दो महीने बाद मैं तनख्वाह कर्मचारियों का वेतन दूंगा। मजदूरी की कालावधि दैनिक हो सकती है, साप्ताहिक हो सकती है और मासिक निश्चित की गई है, लेकिन त्रैमासिक, अर्धवार्षिक और वार्षिक नहीं हो सकती। ध्यान रखिए, देखिए मजदूरी किस तरीके दे सकता है, नंबर एक, या तो प्रतिदिन दे, धारा चार कह रही है ये, ठीक, या तो प्रतिदिन दे या साप्ताहिक दे या मासिक दे। साप्ताहिक मतलब सप्ताह बाद, या मासिक, ठीक, ये तीन तरीके से उसका वेतन दे। और किस तरीके से नहीं होगी, त्रैमासिक, त्रैमासिक नहीं मानी जाएगी, अर्धवार्षिक नहीं मानी जाएगी और वार्षिक नहीं मानी जाएगी। ये इस तरीके वो सोचे, वो कहीं सोचे नहीं मान्य है, ठीक, नहीं मान्य है, ये मान्य है। वो कहे मैं तीन महीने बाद इकट्ठी सैलरी दूंगा या छः महीने बाद दूंगा या मैं एक साल की दूंगा इकट्ठी, ये नहीं, या तो ये वाली मान्य है, या तो रोज़ दे या साप्ताहिक दे या मासिक दे। ये इस तरीके से धारा तीन अनुसार बांटा गया कालावधि। नंबर तीन ये है कि मजदूरी का चालू सिक्के या करेंसी में भुगतान करने का दायित्व, जो नियोजक है उसका दायित्व रहता है कि चालू सिक्के में, चालू सिक्के या करेंसी, ठीक, करेंसी नोट में उसका भुगतान करे, करने का दायित्व उसका है धारा छः के अनुसार।
ठीक, धारा छः में ये कहा गया है, ध्यान रखिए, धारा छः में ये कहा गया है कि जो नियोजक है, नियोजक जो कर्मचारियों को काम देता है, अपने यहाँ उद्योग में कोई काम देता है, वो नियोजक का तीसरा कर्तव्य ये है, उसका दायित्व ये है कि व्यक्तियों का मजदूरी की देन की चालू सिक्के में या करेंसी में करे। वैसे चेक से भी कर सकता है भुगतान, सुविधा के लिए कर सकता है। अगर कोई मजदूर ये कहे कि मैं इसे नहीं लूँगा तो नहीं करेगा। व्यवहारिक दृष्टि से ये ठीक नहीं है, क्योंकि व्यवहारिक दृष्टि से कर्मकारों के लिए नहीं है, क्योंकि ये कर्मकार सामान्यतः चेक के बारे में इतनी जानकारी नहीं रखते हैं, परिचित नहीं है। लेकिन सुविधा की दृष्टि से अगर कोई भी कर्मचारी खुद कहे कि हमें चेक दे तो हम ले सकते हैं, दे सकते हैं, ठीक, वैसे नहीं। एक केस है एल आर ए नाथ का, पंजाब राज्य का केस है, उन्नीस सौ चौंसठ का है। उसमें कहा गया कि मजदूरी का भुगतान केवल नगद में होगा ताकि भुगतान का कोई दूसरा ढंग इसमें सम्मिलित ना हो। सिर्फ नगद से होगा और कोई ढंग से इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। चौथा दायित्व है नियोजक का, रजिस्टर तथा अभिलेख के अनुरक्षण का दायित्व। रजिस्टर तथा अभिलेख के अनुरक्षण का दायित्व। धारा तेरह का यानी तेरह ए के अनुसार ये परमादेशक प्रावधान है ये कि प्रत्येक नियोजक ऐसे रजिस्टर अभिलेख को रखेगा, उनका अनुसरण करेगा, जिसमें से उनके द्वारा नियोजित व्यक्तियों का जो विवरण है उनके द्वारा किए गए कार्यों की एंट्री भी करेगा। वो रजिस्टर बनाएगा, उन व्यक्तियों के जो विवरण है विवरण उसमें रखेगा, उसकी डिटेल डिटेल रखेगा, उसकी प्रविष्टि पूरी करेगा, एंट्री पूरी करेगा। ये उसका कर्तव्य है धारा तेरह का के अनुसार। नंबर पाँच, निरीक्षकों को सुविधाएँ प्रदान करने का दायित्व, क्योंकि इसमें इंस्पेक्टर की नियुक्ति होती है। जो उद्योग हैं उनके निरीक्षक के लिए इंस्पेक्टर होते हैं, निरीक्षक होते हैं, उनकी जांच के लिए निरीक्षक होते हैं, निरीक्षण के लिए, तो उनके उन्हें सुविधा प्रदान करेगा, ये उसका दायित्व होता है नियोजक का। धारा चौदह के अनुसार नियोजक पर यह दायित्व आरोपित है, उपबंध है कि वह हर संभव हर संभव युक्ति युक्त सुविधाएँ निरीक्षक को उसके प्रवेश के समय, उसके पर्यवेक्षक के समय, उसके परीक्षण के समय तथा जांच के दौरान प्रदान करेगा। ये उसका दायित्व है। किसका? नियोजक का। किस दौरान? जब निरीक्षक जांच करने आए, निरीक्षण करने आए, परीक्षण करने आए। छठा दायित्व, संविदा द्वारा त्याग ना करना। देखिए, नियोजक का ये छठा दायित्व है कि कि जो उसके कर्मकार हैं उनसे किसी तरीके की कोई संविदा ना करे और ना ही जो कर्मकार हैं वो कोई संविदा करें, संविदा करके अपने अधिकारों को ना त्यागें, क्योंकि अगर संविदा करते हैं तो वो संविदा शून्य मानी जाएगी। धारा तेईस, इस अधिनियम की धारा तेईस ये स्पष्ट करती है कि नियोजक को संविदा द्वारा अपने भार से मुक्त करने का प्रयास शून्य होगा। उसका जो भार है, उसकी जो ज़िम्मेदारी है, उत्तरदायित्व है, वो संविदा करके कर्मकारों से मुक्ति नहीं पा सकता, वो संविदा शून्य मानी जाएगी। कोई भी संविदा या करार जिसके द्वारा कोई नियोजक व्यक्ति इस अधिनियम प्रदान किसी अधिकार का परित्याग कर देता है तो उस सीमा तक शून्य होगा माना जाएगा जहाँ तक उसके अधिकार से, यानी कि कर्मकार के अधिकार से वंचित करता है। भाई कर्मकार का कोई अधिकार है, उस अधिकार से वंचित करता है, उस सीमा तक वो शून्य होगा। प्रत्येक नियोजक को चाहिए कि वह संविदा करके कर्मकार व्यक्तियों के अधिकार से उन्हें वंचित नहीं करना चाहिए, ये उसका दायित्व है नियोजक का। सातवीं, सातवां दायित्व है, कुछ प्रविष्टियाँ होती हैं, कुछ एंट्री होती है, कुछ प्रदर्शित की जाती हैं, उसकी ज़िम्मेदारी। धारा 25 के अनुसार, अधिनियम की धारा, इसी अधिनियम की धारा 25 के अनुसार जो फैक्ट्री है, उद्योग है, उस उद्योग में जो नियोजित व्यक्ति की, जो नियोजित व्यक्ति होते हैं, कर्मकार होते हैं, उन कर्मकारों की मजदूरी की देनगी के लिए जिम्मेदार व्यक्ति ऐसे कारखाने के प्रवेश द्वार पर, जहाँ से प्रवेश होता है, मुख्य द्वार पर, सुगम स्थान पर जहाँ पर सब कुछ दिखाई दे, ठीक स्थान पर ऐसी सूचनाओं को लगाएगा, प्रदर्शित करेगा और सारांश आदि दर्ज भी करेगा। ये सूचनाएँ अंग्रेजी भाषा में होंगी तथा दूसरी वो सामान्य भाषा जो आसानी से समझी जा सके, जो स्थानीय भाषा में लिखी जाएगी। जैसे अगर इधर उत्तर प्रदेश में है तो हिंदी में होगी, अब मान लीजिए किसी अन्य राज्य में है तो उस राज्य की भाषा में, स्थानीय भाषा में लिखी जाएगी। इंग्लिश के इंग्लिश के साथ साथ एक स्थानीय भाषा में लिखी जाएगी और वो स्पष्ट भाषा जिसे आसानी से पढ़ा जा सके, समझा जा सके कर्मकारों के लिए, वो प्रविष्टि, वो एंट्री वहाँ पर सामने कहीं मुख्य द्वार पर की जाएगी। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की जो नियोजक होते हैं उद्योगों में, संस्थाओं में, उन नियोजकों की मजदूरी भुगतान के दायित्व की बारे में, उनकी ज़िम्मेदारी के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।